हाय गाइस, आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से प्लप puff sleeves बनाना सिखाऊंगी और आपको इस वीडियो से सीखने को भी मिलेगा अच्छी तरीके से कैसे puff sleeves बनाना है। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। मेरा जो आस्तीन का नाप है वो नौ इंच है नॉर्मल। आप अपने जितना स्लीव्स का नाप रहेगा उसके अकॉर्डिंग ले लेना और नॉर्मल स्लीव्स का जैसे ड्राइंग रहता है वैसे ही करना है आप लोग को, लेकिन ऊपर से कपड़ा एक्स्ट्रा रखना है। जैसे मेरे इधर तीन इंच ही हुआ है, उससे ज़्यादा नहीं कपड़ा था, लेकिन आप लोग चार या पाँच इंच आराम से ले सकते हैं। फिर उसको साइड से साढ़े तीन इंच का नाप लेके मेन स्लीव्स के साथ धीरे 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 मिलाना है और आ, फिर स्लीव्स का जैसे ड्राइंग रहता है पूरा करके इसको कटिंग करना है। ये मेरा ड्राइंग कंप्लीट हो गया है। अब मैं इसको काटूंगी। चलिए मेरा कटिंग भी कंप्लीट हो गया। फिर कटिंग करने के बाद इसको बीच में से कट लगा देना और जहाँ तीन इंच का मैं इसके साथ मेन स्लीव्स के साथ जोड़ी थी उधर भी एक कट लगा देना है। फिर ये जो मेन फैब्रिक है उसके ऊपर अस्तर कपड़ा रख के धीरे धीरे इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा रख के कटिंग करना है, ताकि जब सिलाई करते हैं हम लोग तो कम ज़्यादा हो जाता है कपड़ा। तो इसीलिए हमेशा मेन जो फैब्रिक रहता है वो एक्स्ट्रा ही ले लेना चाहिए। चलिए अब इसको मेन फैब्रिक के साथ जोड़ के इसको कटिंग कर लेंगे। साइड का जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो कटिंग कर लीजिए। फिर इसको दोनों बीच में से, बी सेंटर में से दोनों तरफ तीन तीन इंच का निशान लगा के मैं चुन्नट डालना चालू कर रही हूँ। और ये चुन्नट हमेशा बीच सेंटर जो रहता है उसी तरफ होगा। ये तीन मेरे जैसे मेरे इधर चार ठोक चुन्नट आया है, तो आपका अगर कपड़ा ज़्यादा रहेगा तो उससे ज़्यादा भी चुन्नट आ सकते हैं। और फिर जो दूसरे तरफ चुन्नट देंगे उसका मुंह भी सेंटर तरफ ही होना चाहिए, मतलब दोनों तरफ का चुन्नट हमेशा ऑपोजिट साइड में ही होना चाहिए। एक तरफ देने से पफ अच्छे से नहीं बनता है, तो इसीलिए आप लोग कोशिश कीजिए कि एक सेंटर में ही हमेशा चुन्नट का मुंह रहना चाहिए। फिर चुन्नट कंप्लीट हो जाएगा तो आप लोग इसको बीच में से एक कट लगा देना।
जैसे मैं इधर कट लगाई हूँ, देखिए कितने आसान अच्छा लग रहा है ये ये पफ मेरा बना है। फिर इसको अब ब्लाउज ले लेना और इसको फोल्ड करके ब्लाउज उल्टा रहेगा, ब्लाउज के उल्टे साइड से ये सीधा साइड रहेगा आस्तीन। जैसे नॉर्मल आस्तीन जोड़ते हैं आर्म होल के साथ वैसे जोड़ना है, लेकिन ये याद रखना कि बीच में से ही सिलाई चालू करना है। अगर आप लोग बीच में से सिलाई चालू नहीं करेंगे तो आप कम ज़्यादा होगा तो फिर खोलने का खोलने का चांसेस रहता है। तो इसीलिए आप बीच में से चालू करेंगे तो कम ज़्यादा होगा तो ये एडजस्ट हो जाता है। फिर इसको पूरा सिलाई लगाना है आर्म होल के साथ स्लीव्स का। अब स्लीव्स जोड़ना हो जाएगा, फिर आपको मैं दिखाती हूँ कैसा पफ आता है। ये मेरा सिलाई आर्म होल के साथ पूरा कंप्लीट हो गया है स्लीव्स का। फिर बहुत ही अच्छे से ये ऐसा पफ आ जाता है और फिर नॉर्मल जैसे स्लीव्स का जॉइन करना रहता है, फिर जॉइन करके, जॉइन करने के बाद इसको फिर ये ब्लाउज आपका कंप्लीट हो जाएगा और फिर देखने में आखिरी में ऐसा लगेगा स्लीव्स। Thank you.